ट्रैफिक व्यवस्था को सुधारने के लिए हर जिले में पुलिस और पब्लिक मिलकर काम करेंगे। इसको लेकर बाकायदा प्लान भी बनना शुरू हो गया है। अंबाला में पुलिस और पब्लिक कोऑर्डिनेशन की मीटिंग हुई, जिसमें ट्रैफिक व्यवस्था में सुधार पर चर्चा की गई। एसपी अंबाला ने बताया कि गृह मंत्री के आदेशों पर हर जिले में ट्रैफिक को लेकर इस तरह की मीटिंग्स की जा रही हैं। हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने हरियाणा के हर जिले में ट्रैफिक व्यवस्था को सुधारने के लिए पुलिस को पब्लिक के साथ कोऑर्डिनेट कर व्यवस्था पर ध्यान देने के आदेश दिए हैं, जिसको लेकर अंबाला की पुलिस व पब्लिक कोऑर्डिनेशन मीटिंग हुई, जिसमें एक्सीडेंट प्रॉन एरिया व ट्रैफिक जाम के बन रहे स्पॉट और सड़कों पर दौड़ रहे अवैध वाहनों को कंट्रोल करने पर रणनीति बनी। इसी तरह शहर के लिए सिरदर्द बने बेतरतीब चलते ऑटो व ई रिक्शा के लिए भी नियम तय करने के आदेश एसपी अंबाला ने दिए। एसपी अंबाला ने बताया कि ऑटोज के लिए जगह निर्धारित की जाएगी व जो बिना कागजात के चल रहे हैं उन पर भी कंट्रोल किया जाएगा ताकि शहर में ट्रैफिक व्यवस्था सही तरीके से चल सके।
माननीय गृह मंत्री जी के मार्गदर्शन के बाद हर ज़िले के अंदर पुलिस और पब्लिक की कोऑर्डिनेशन कमेटीज़ का गठन किया गया है और उसी संदर्भ में हमारी आज पुलिस और पब्लिक की कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग थी, जिसमें हर सब डिवीज़न, हर पुलिस स्टेशन से उसमें रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और हर वर्ग से उसमें लोग हैं। उसमें हमने आज प्राइमरीली जो एनडीपीएस के ऊपर पुलिस ने काम किया और उसमें कैसे लोग हमारा साथ दे सकते हैं उसके ऊपर चर्चा हुई और साथ ही जो ट्रैफिक व्यवस्था है उसको सुचारू रूप से चलाने के लिए और एक्सीडेंटों के अंदर जहाँ पे ब्लैक स्पॉट्स बन रहे हैं उनमें करेक्टिव मेजर्स लेने के लिए और लोगों के जहाँ जहाँ पे भी चोकिंग पॉइंट्स बन रहे हैं ट्रैफिक के, उनको आइडेंटिफाई करने के लिए आज काफ़ी अच्छी चर्चा हुई है। और इसमें हमारे साथ कुछ डॉक्टर्स और जो डी एडिक्शन सेंटर थे और कुछ एनजीओ भी इसमें पार्टिसिपेट किया और मुझे पूरी उम्मीद है कि हमने आज डिसाइड किया है कि हम जो सिटी और अम्बाला सिटी और अम्बाला कैंट का एक ट्रैफिक का एक रोड मैप बनाएंगे ताकि हम जो एक्सीडेंट के मेन पॉइंट्स हैं उनको चिन्हित करके उसमें करेक्टिव एक्शंस लें और साथ ही जो हमारे चोकिंग पॉइंट्स हैं उनको उनको हम करेक्ट कर सकें। अगर कहीं पे वेंडिंग जोन बनानी है तो उसके लिए हम सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ कोऑर्डिनेट करके वहाँ पे वेंडिंग जोन्स निर्धारित करवाएं। और इसी तरीके से जो ऑटोज़ हैं जिनके कारण काफ़ी एक्सीडेंट्स भी होते हैं और कुछ अनवेरीफाइड हैं, तो उसके लिए भी आज डिसाइड किया गया कि जो ऑटोज़ हैं उनकी एंटीसीडेंट्स की वेरिफिकेशन, ऑटो ड्राइवर्स की और मालिकों की वेरिफिकेशन करवाएंगे और उनके लिए जो हॉल्टिंग पॉइंट्स हैं वो निर्धारित किए जाएंगे जहाँ पे भी जगह अवेलेबल होगी ताकि ये वहीं रुकें और अन्यथा कई बार देखा गया है कि ये सड़क के बीच में एकदम रोक देते हैं, जिससे हादसों का वो कारण भी बनता है। तो उसके लिए हमने अलग अलग जो ग्रुप्स आए थे उनमें से उनकी वर्क डिस्ट्रीब्यूट किया ताकि उसके ऊपर हमारी और उनकी मिल के टीम काम करे, ताकि हम इसको ट्रैफिक को और नशे के रिगार्डिंग जो इन्फॉर्मेशन है उसको हम आगे बढ़ा सकें। हाँ नहीं, वो एग्जैक्टली जो जो कुछ हमारे पास जानकारी है कि काफ़ी तो ऐसे ऑटो रिक्शाज हैं जिनके पास लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं है या वो उनकी फिटनेस स्टैंडर्ड्स ठीक नहीं है, तो उसके लिए भी हम इनको सारे को वेरीफाई करेंगे। और जो इनके हॉल्टिंग सेंटर्स हैं, जो पार्किंग प्लेसेस हैं, वो आइडेंटिफाई करके और वहीं पे इनको कोशिश करेंगे कि इनको इनकी मीटिंग लेके और इनको प्रेरित भी किया जाए और इनको फिर बाद में लॉफुली इसको एनफोर्स भी किया जाए, ये वहीं से चलें।